हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग बढ़िया होंगे। आपके अपने यूट्यूब चैनल UPSC NUT में स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट, जो बार बार पेपर में पूछे जा रहे हैं। आज हम उनके बारे में बात करेंगे जो बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। वो कोई भी एग्जाम हो, SSC हो, बैंक हो, रेलवे हो, PCS हो, एमपीपीएससी हो, यूपीपीसीएस हो, हालांकि UPSC में भी डायरेक्टली एक आध क्वेश्चन तो पूछ लिए जाते हैं। आज हम क्वेश्चनों की बात करेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष किस अधिवेशन में चुने गए? तो किस अधिवेशन में चुने गए थे? 1924 में चुने गए थे, बेलगांव अधिवेशन में। कौन से में? बेलगांव अधिवेशन में। गदर पार्टी की स्थापना कब और कहां हुई? तो गदर पार्टी की स्थापना 1 नवंबर 1913 को सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में हुई थी। कहां पे हुई थी गदर पार्टी की स्थापना? 1 नवंबर 1913 में सैन फ्रांसिस्को में, अमेरिका में। गदर पार्टी किसके नेतृत्व में बनी? तो लाला हरदयाल जी के नेतृत्व में बनी थी। किसके नेतृत्व में बनी थी? गदर पार्टी हरदयाल जी के नेतृत्व में बनी थी। साथ में कहां पे हुई थी? सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में 1913 में, ठीक है। गदर पार्टी के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो सोहन सिंह भाकना। कौन थे? सोहन सिंह भाकना गदर पार्टी के पहले अध्यक्ष थे। दोस्तों आप लोग चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, नोटिफिकेशन दबा लीजिए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे वीडियो का, ठीक है। और आपके लिए एक बोनस प्लान है, वो अभी मैं आपको आगे शेयर करूंगा कौन सा बोनस बोनस प्लान है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, महात्मा गांधी को केसरी हिंद, केसरी हिंद की उपाधि कब नवाजा गया? तो सन 1915 में। कब नवाजा गया था? सन 1915 में। जब गांधी जी अमेरिका से वापस आए थे तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान गांधी जी को केसरी हिंद, केसरी हिंद की उपाधि से नवाजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, किस अधिवेशन में कांग्रेस ने किस अधिवेशन में कांग्रेस के नरम दल और गरम दल में एकता हो गई थी? 1916 में लखनऊ अधिवेशन में। कब? 1916 में लखनऊ अधिवेशन में। मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने मिलकर किस अधिवेशन में एक संयुक्त समिति का स्थापना की थी? तो लखनऊ अधिवेशन में ही। किस अधिवेशन में? लखनऊ अधिवेशन में। लखनऊ अधिवेशन में ही नरम दल और गरम दल में एकता हुई थी। मुस्लिम लीग और कांग्रेस लीग ने संयुक्त मिलकर एक अधिवेशन की स्थापना की थी, स्थापना की थी तो लखनऊ अधिवेशन में ही, ठीक है। सुशासन के लिए बाल गंगाधर तिलक ने किस संस्था की स्थापना की? तो होम रूल लीग संस्था की स्थापना की थी मार्च 1916 में पूना में, ठीक है। कब? 1916 में पूना में। एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना कब और कहां की? सितंबर 1916 में की थी मद्रास में। तिलक जी और एनी बेसेंट एक ही होम रूल सम्मेलन से ये दोनों लोग जुड़े हुए थे। तिलक जी ने की थी पूना में मार्च 1916 में और एनी बेसेंट जी ने की थी सितंबर 1916 में, कुछ दिन बाद मद्रास में, ठीक है। एनी बेसेंट के नेतृत्व में स्थापित होम रूल लीग के प्रथम सचिव कौन थे? तो जॉर्ज अरुलैंड। कौन? जॉर्ज अरुलैंड थे।
भर्ती करने वाला सर्जेंट, भर्ती करने वाला सर्जेंट किसे कहा जाने लगा? महात्मा गांधी को। क्यों कहा जाने लगा था? क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान गांधी जी ने लोगों को सेना में भर्ती होने के लिए प्रोत्साहित किया था। तो भर्ती करने वाला सर्जेंट किसे कहा रहा था? महात्मा गांधी को। साबरमती आश्रम की स्थापना किसने की? तो महात्मा गांधी ने की है। महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब और कहां की? 1916 में अहमदाबाद में। कहां पे की है? 1916 में अहमदाबाद में। चंपारण आने के लिए गांधी जी को किसने प्रेरित किया? तो बिहार के किसान नेता थे राजकुमार जी। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है दोस्तों, बहुत। सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग गांधी जी ने कहाँ किया था? दक्षिण अफ्रीका में किया था। गांधी जी ने भारत से पहले सत्याग्रह का अपना जो ट्रायल होता है या डेमो कह सकते हैं, कहाँ पे किया था? वो दक्षिण अफ्रीका में किया था। भारत में सत्याग्रह का सबसे पहला प्रयोग गांधी जी ने कहाँ पे किया था? तो चंपारण बिहार में। किसके आमंत्रण पर? राजकुमार के आमंत्रण पर। चंपारण का आंदोलन कब हुआ था? सन 1917 में। कब हुआ था? सन 1917 में। चंपारण विद्रोह के कारण अंग्रेजों को कौन सी प्रथा समाप्त करनी पड़ी थी? चंपारण विद्रोह के कारण अंग्रेजों को कौन सी प्रथा समाप्त करनी पड़ी थी? तीन कटिया प्रथा। कौन सी? तीन कटिया प्रथा। ये खेती की जाती थी, एक छोटे से भाग पर खेती की जाती थी, उसको प्रथा को समाप्त करना पड़ा था। महात्मा गांधी जी ने पहली बार भूख हड़ताल, कौन सी पहली बार भूख हड़ताल किसके समर्थन में किया? सन 1918 में अहमदाबाद मिल मजदूरों की हड़ताल के समर्थन में। तो गांधी जी ने पहली बार भूख हड़ताल कहां पे किया? 1918 में अहमदाबाद में मजदूरों के समर्थन में। 1918 में महात्मा गांधी जी ने गुजरात में खेड़ा जिले में कौन सा आंदोलन किया था? कर नहीं आंदोलन, कर रोको आंदोलन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, रोलट एक्ट कब लागू हुआ? 19 मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में। आप 1919 याद रखिए, रोलट एक्ट कब पारित हुआ? 1919 में। क्या था रोलट एक्ट? क्या था? तो ऐसा कानून था जिसके तहत किसी भी संदेहास्पद व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार किया जा सकता था। इसी के बिहाफ में कहा गया है, ना अपील, ना दलील, ना कोई वकील। ठीक है, ये बहुत फेमस एक्ट है, ये क्वेश्चन बार बार पूछा भी जाता है। ऐसा कौन सा कानून था जिसमें ना बिना मुकदमा चलाए व्यक्ति को गिरफ्तार किया? तो रोलट एक्ट में ही। गांधी जी ने रोलट एक्ट के विरोध में देशव्यापी हड़ताल कब शुरू की थी? तो 6 अप्रैल 1919 को। कब? 6 अप्रैल 1919 को। जलियांवाला बाग, ये बहुत फेमस बाग है, हत्याकांड है और ये बार बार क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड कब पारित हुआ, कब हुआ? 13 अप्रैल 1919 को। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? 13 अप्रैल 1919 को। जलियांवाला बाग हत्याकांड कहां से शुरू हुआ? तो अमृतसर। अमृतसर कहां पे है? अमृतसर पंजाब में है। कहां पे है? अमृतसर पंजाब में। ठीक है। जलियांवाला बाग हत्याकांड का नेतृत्व किसने किया? जलियांवाला बाग हत्याकांड का नेतृत्व किसने किया? जनरल डायर ने। किसने किया था? जनरल डायर ने। जलियांवाला बाग हत्याकांड के पीछे की वजह क्या थी? डॉक्टर सत्यपाल, डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू। कौन? डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में जनसभा पर जनरल डायर ने अंधाधुंध गोली चलवा दी थी, बिना कोई आ, मतलब आज्ञा के, बिना कोई उसके चेतावनी दिए अंधाधुंध गोलियां चलवा दी थी।
जलियांवाला बाग हत्याकांड में कितने लोगों की मौत हुई थी? तो सरकारी रिपोर्ट के अनुसार, जो ब्रिटिश की रिपोर्ट थी उसके अनुसार 379, तीन सौ उन्यासी लोगों की, लेकिन कांग्रेस समिति ने जो भारत की रिपोर्ट थी वहां पे 1000 लोगों की मृत्यु बताई गई है। ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड में किस भारतीय ने जनरल डायर का सहयोग किया था? तो हंसराज जी ने। किसने? हंसराज जी ने। किसने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से सदस्यता की इस्तीफा दे दिया था? ठीक है, शंकर नायर जी ने अपने जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ उसके विरोध में कार्यकारिणी से, वायसराय की जो कार्यकारिणी थी उसके पद से इस्तीफा दे दिया था, तो शंकर नायर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, किसकी अध्यक्षता में ब्रिटिश सरकार ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की आठ सदस्यीय आठ सदस्यीय जांच समिति का गठन की थी? तो हंटर, लॉर्ड हंटर की। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड में आठ सदस्यीय समिति की जांच की गई थी, किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में। इस जांच समिति का गठन ब्रिटिश सरकार ने किया और उसके सदस्यों को कितने भारतीय थे? तीन। कितने? तीन। कांग्रेस ने किसके नेतृत्व में जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए आयोग गठित की थी? तो मदन मोहन मालवीय जी के। किसके? मदन मोहन मालवीय जी के। इसके अन्य सदस्य में मोतीलाल नेहरू थे और गांधी जी भी थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड में किस व्यक्ति की संपत्ति थी? जल्ली नाम व्यक्ति की। किसकी? जल्ली नाम व्यक्ति की। जो जलियांवाला बाग था वो किसकी व्यक्ति की संपत्ति थी? तो जल्ली नाम के व्यक्ति की थी। ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाता इतना, लेकिन मैंने आप लोगों को बता दिया है। खिलाफत आंदोलन किसके खिलाफ शुरू हुआ था? तो मित्र राष्ट्रों के खिलाफ। ये बहुत क्वेश्चन इंपोर्टेंट है। खिलाफत आंदोलन किसके खिलाफ शुरू हुआ था? मित्र राष्ट्रों के खिलाफ, लेकिन विशेषकर किसके? ब्रिटेन के। किसके? ब्रिटेन के। ब्रिटेन के खिलाफ ये विशेषकर चालू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, खिलाफत आंदोलन के किसके समर्थन में किया गया? तो टर्की के खलीफा के समर्थन में भारतीय मुसलमान के आंदोलन शुरू किया था। किसने किया था? भारतीय मुसलमान ने आंदोलन शुरू किया टर्की के समर्थन में। पूरे देश में खिलाफत दिवस कब मनाया गया? तो 19 अक्टूबर 1919 को। कब मनाया गया? 19 अक्टूबर 1919 को। हिंदू और मुस्लिम, हिंदू और मुसलमानों की संयुक्त कांग्रेस की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने कब की थी? 23 नवंबर 1919 को। कब की थी? 23 नवंबर 1919 को। असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ? 1 अगस्त 1920 को। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आता भी है। असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ? 1 अगस्त 1920 को। दोस्तों आप लोग को वीडियो में अगर कुछ भी आ, मतलब लगता है कि डिस्क्रिप्शन और बताएं या फिर और कोई वीडियो आपको चाहिए हो, जैसे polity, history, geography, environment, science, triple C के एग्जाम की, कंप्यूटर की, मैनेजमेंट की क्वेश्चन की हमारी टेस्ट वो चल रही है वीडियो, जो उसकी 2-3 वीडियो डल भी चुकी हैं, 100-150 क्वेश्चन उसके आ चुके हैं मैनेजमेंट के जो पटवारी में आ रहे हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे आपको और आप लोग उसको देख सकते हैं, है ना। तो रोलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड, खिलाफत आंदोलन के उत्तर में गांधी जी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? तो असहयोग आंदोलन। क्वेश्चन है, रोलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन के उत्तर में गांधी जी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? तो असहयोग आंदोलन। ओके दोस्तों, हमारे आज की क्वेश्चन का इतना ही सीरीज था। हम नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात करते हैं नई ऊर्जा के साथ। Thank you. Channel पे नए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे बटन दबा लीजिए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। हम फिर से आपसे।